बाबा जी दी प्यारी साज संगा जी रादा स्वामी आज रवीवार नूँ प्यारे सत्गुरु जम्मु देविच सत्संग फरमा रहे हन लेकिन प्यारे सत्गुरु दा सूख्षम रूप जो हुनदा है जुनू असी आत्मिक सब रूप कहन दे हाँ उखमीशें ब्यास दे विच होन्दा है इस करके असी एक अदी नहीं कह सकते कि बाबा जी ब्यास विच नहीं हानती असी साथसंग पे नहीं जाना जेडी वी संगत आ सकती है उनानू साथसंग विच जुरूर आना चाइदा है आज बाबाजी दे हुकम दे अनुसार वड़े महाराज चरन सिंग्जी महाराज दा सत्संग सुनाया गया महाराज चरन सिंग्जी ने फर्माया कि जदो तक पाणी हिलदा है असी अपना सवरूप नहीं देख सकते इसे तरह जिस्दों तक मन टिकदा नहीं मन दुनिया दे विचारा तो बाहर नहीं निकलदा एक आगर नहीं होंदा तद तक असी अपने प्यारे सत्गुरू दे दर्शन नहीं कर सकते अंदर परकाश नहीं देख सकदे शब्द तुन तद तक सुनाई नहीं दे सकदे ज़द तक की मन पानी दी तरह टिकदा नहीं ते निर्मल नहीं हो जन्दा साथ संग नू अग्गे फर्मान दियां होया महाराज चर्ण सिंग जी ने फर्माया कि जदो सानू पता हुनदा है कि एक्जाम्पल दे दियां होया समझाया कि ए बास दिल्ली तक जानी है तो ऐसी निश्चिंत हो के बासी या ट्रेन विच बैड जन दे हां सानू किसे नू पुछन दी लोड नहीं है इसे तरह जदो सानू रस्ता पता लग जानदा है कि इस रस्ते दे द्वारा प्यारे सत्गुरु तक पहुंचना है त्रिकुटी तक जाना है उथे बैठ के सिम्रन करना है सत्गुरु दे दर्शन होने हां ते फिर असी निश्चिंत हो के प्यारे सत्गुरु दे हुकम दे अनुसार त्रिकुटी दे विच बैठ जन दे हां अते सिम्रन कर दे हां अग्गे दा कम सत्गुरु ने आप ही करना है सत्थसंग नो अग्गे फरमांदिया महाराज चरं सिंग जी ने फरमाया कि महाराज चरं सिंग जी ने कया कि ज़िए तो ज़िएदा सेवा करनी है पजन सिम्रन करना है कि बुरापे दे विच सड़ा जो शरीर है कई वरी ओ साथ नहीं देणदा इसकर कि जवानी और बचपन दे विचि जिनना ज़्यादा तो ज़्यादा हो सके पजन सिम्रन करना है सेवा करनी है आज जैसी एक शिक्षा लेनी है कि अपने प्यारे सत्गुरु वड्डे महाराज चरण सिंधी याद विच कई सत्संग व्यास दे विच सुना दे हाँ अपने सत्गुरु दे प्रती इन्नी शर्दा सानू भी रखनी चाहिदी है कदे भी अपने प्यारे सत्गुरु दे वचना नू पुलना नहीं चाहिदा है कदे भी नहीं पुलना चाहिदा बबाजी दी प्यारी संगत जी जो अगले दो पॉइंट समाहरा चरण सिंग जी ने समझाए सन असी ओपार्ट टू साथ संग विच लवांगे इनु जादा तो जादा संगत विच शेर करना है और एक कदी नहीं सोचना कि बबाजी अज ब्यास विच नहीं हांति असी साथ संग मिस कर देना है साथ संग कदी मिस नहीं करना क्योंकि जो बाबा जी दा आत्मिक सवरूप है वो हमेशा ही ब्यास वीच है बाबा जी दी प्यारी साथ संग जी रादा स्वामी